तो सभी को सबसे पहले नए साल की धेर सारी सुब काम नाए अच्छे से पढ़े और आपके लिए नेक्स्ट यर भी सुब हो अच्छा हो और जो जो चीज चाहें आपको सब कुछ मिलता रहे तो आईए तो हम लोग आज स्टार्ट करने वाले एक्सराइस टेंथ बी का इंट्रोड़क्शन आप सभी ने देख लिया होगा एक बाद दुबारा से आई विशिंग यू वैरी वैरी हैपी न्यू यू एर यू और फैमिली सभी को आपके परिवार के जितने भी सदस्टिय हैं सभी को यह और फैमिली मेंबर सभी को आपके गुरुजनों को आपके दोस्तों को आपको सभी को निव येर की बहुत बहुत विशिज दिवारी क्लासेज के यूटिव चैनल के तरफ से तो आए हम लोग एक्साइस टैन भी स्टार्ट करतें क्वेशन नंबर बन से आप लोगों न लिए और 10th B का हम करने जा रहे हैं अपना question no.1 yes 10th B question no.1 सभी एक बार ध्यान से समझेंगे introduction सभी ने देख लिया question no.1 is find each one of the lettered angles given reason, reason आपको given on alternate angle given आपको चलिए question no.1 का first part आईए figure आपको given है और कह रहा है यहां पर कि आपको two lines given है इस तरीके से तिक और यह transversal line given है आप और यहां पर angle given है कितना भाई 70 given है और यहां पर given है कि आपको a आप से कह रहा है reason लिखा हुआ है type 1 में लिखा on alternate angle यानि क्या alternate angle लिखे हैं अगर आप देखें तो यह दोनों के दोनों angle आपको पहली बता alternate interior अंदल होते हैं alternate आपके जो exterior angle होते वह कहा होते हैं बाहर की तरह पते हैं तो अगर आप यहां पर ध्यान से देखेंगे तो क्या है आपके अल्टर्नेट इंटिरियर एंगल आपके क्या होते हैं इक्वल होते हैं तो क्या लिखेंगे सबी के बात यह सेकिनद पार्ट पर दियान दीजेगा सेकिन पार अची आपकी तांस वर्सल लाइन होती हैं इंदेखेंगे अगर आप लोग एक यहां पर इस्टेट लाइन है और यहां पर यह आपका क्या हो जब टू पाइंट्स पाइंट इसेंग यह लाइन वह यहां दो यह सो है यह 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 यहल्टर्नेट इंटेर्यों अगल है थीक है यह लगा दीजेगा क्यूंकि इसे कह रहे हम लोग तो X की वैलिए कितनी आ गई आप लोग अराम से ङसको नोट कर लिजेगा पहले चलिएतो इसी का हम लोग आ थर्ड The nej सो आ सब्सक्राइब कीस ूराय। पर्ड पार्ट में क्या लीघा हूँ हुआ है थ हैं थ्यान सब्सक्राइअ इक त्रींगल रहा है wanna का और यहां पर आपको एंगल लिखे हैं कितना है यह वाला आपको गिविन है 70 डिग्री और यहां आप से कह रहा है कितना बी कह रहा है यहां से यह तो अगर आप इस तरीके से देखे तो यहां पर एक यह लाइन और यहां पर लिखा कितना ए है और यह आपका कितना हो जाए और बी किसके हो जाएगा अच्छा यहां पर यह 40 डिग्री अच्छा यहां पर यह 40 डिग्री कहरा आपसे तो एंगल ए आपका 70 एंगल भी आपका कितना हो जाएगा 40 डिग्री आजाएगा क्यों हो जाएगा अल्टर्नेट एंगल है यहां पर भी क्या हो जाएगा अल्टर्न तो क्या बन गई है अल्टरनेट एंगल बन गई आपके इंटीरियर देखे यहां पर यह इस तरीके से यहां पर भी इस तरीके से तो अल्टरनेट इंटीर एंगल है यहां पर भी जब आप इस लाइन को यहां पर देखे बढ़ाएंगे और यह आपको कितना गिमीन है यह वा हुआ है कि alternate by alternate angle आप से कह रहा है वहाँ पर on alternate basis आपको बताने है चलिए इस ही का हम लोग देखते हैं यह fourth part क्या कह रहा है fourth में अगर आप ध्यान देंगे तो कुछ इस तरीके से shape बनी हुई आपकी figure बना हुआ है कुछ देखें इस तरीके से है यह डीक है इसको आप यहां मिलाइंगे और यह आप से कहारा है यहां पर y है और यहां पर यहां को कितना कहरा है edher आप को कहरा है iPhone 25 और इधर segu 북 five is लिए आप से कितना हो जाएगा आपका 35 degree और x equal to कितना हो जाएगा 30 25 degree reason मालूम है alternate angle है यहाँ पर भी on the basis of हम लोग alternate angle एक पर करेंगे type 2 हम करने वाले हैं अपने question number 2 में on corresponding angles की बात करेंगे वहाँ पर आए देखते question number 2 में हमें क्या गिमीन है I hope आपको सभी कोई question समझ में आया होगा जल्दी से वीडियो को time up कर दीजेगा एक like कर दीजेगा जैसे कि हम आपकी भी like से इतना हमें पता चल सकता कि आपको वीडियो कैसी लगी question समझ में आया नहीं आया तो reason आप लोग same as link देंगे यहां पर भी तो आपका question number one complete question number two type two आये करते हैं हम तो question number two के अगर हम लोग बात करते हैं तो question number two कह रहा है on corresponding angles कह रहा है यहां पर type two है यहां पर आपका और हम लिख लेंगे यहां पर अपने type two को क्या कहना चाह रहा है type two corresponding angle corresponding angles को रेस्पॉंडिंग इंगल्स आपका टाइब टू आ गए हम लोग यह आपका question number two का first part पर आ गए हम लोग देखते हैं यह क्या आगी भीन है चलिए पहले हम लोग एक बार figure draw कर लेते हैं चलिए और यह आपकी हो जाए कि टांस्वर्जल लाइन हो गई यहां पर यह आपको गीवीन है और यहां आपको कितना गीवीन है one twenty degree गीवीन है तो अगर ध्यान देंगे corresponding angle क्या बताया था बच्चो एक ऐसी line segment जो transversal होगी एक ही side जब angle बनेंगे वह क्या होते हैं आपके transversal angle होते हैं तो on basis of corresponding angle ठीक है by corresponding angle है आपका corresponding angle आपका क्या हो जागा है angle a की value आपकी कितनी आजाएगी one twenty degree तो question number first second first part will be completed and now let's see question number second second part हम देखेंगा यह तो यहां पर भी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक transversal line given है यहां पर एक आपको और कुछ इस तरीके से given है यहां आपको यह थोड़ा ध्यान से देखेंगे जादा question को समझने की कोशिस करेंगे यहां आपको कह रहा है one thirty degree और यहां आप से क्या कहा गया है अंदर की तरफ है x तो आपको यहां से पता चला बिल्कुल सर पता चला में x equals to कितना हो जाएगा one thirty x third degree हो जाएगा क्यूं हुआ corresponding angle देखें एक ही side बने हैं दोनों कौन है ना दोनों यह angle क्या है एक ही side बने हैं तो क्या लिखेंगे by corresponding angle by corresponding angle तो यह आपका second part हो गया third part पर जाएगा देखे third part क्या कहना चाहरा है यहां पर चलिए third और इसको हम रफ कर देते हैं जब तक चलिए third or fourth और देखते question number second का यह समझ में आपको सभी को आ रहे हूं comment करके आपको बताने है यह चलिए third part देखिया यह थर्ड में एक triangle बना हुआ अगर आप देखेंगे ध्यान से थोड़ा इसको इस तरीके से देखें और यह फिर इस तरीके से यहां है यहां पर a दिया हुआ आपको और यह यहां पर आपको कह रहा है कितना 60 degree क्या है यह 60 degree है और अगर हम fourth वाले की बात करेंगे आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो यह इस तरीके से है तो यहां अगर आप थोड़ा ध्यान देखेंगे तो यह 50 degree हो जाएगा और यहां आपको कह रहा है यह X है किलर बात यहां पर कह रहा है कितना है यह Y है और यहां पर आप से कह रहा है कितना है 60 degree है बात समझ में आ रही होगी साथ हमको लगता है इसा चलिए थोड़ाव ध्यान से देखेंगे एक बार एक बार रिचेक कर लेते हैं को अपने बिल्कुल बिल्कुल सही एक्दम यह यहां पर एरो है थोड़ा और यहां पर यह आपको कह रहा है यहां रहो है यह इस तरीके थ इस तरीके से बढ़ाएं तो एक क्या है आपका corresponding angle अगर आप यहां पे थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो angle A आपका कितना हो जाएगा 60 degree होगा सर बिल्कुल आपकी संज में आया होगा यहां यह देखिए transversal line की बात करें तो X की value कितनी आपको बता चली corresponding ispending by X की कितनी हो जाएगा आपकी बताईए X की कितनी हो जाएगी 60 degree X देखे न language corresponding angle यही तो होते हैं आपके इस तरीके से line तो है यह देखे इस तरीके से angle बना हुंआ है यह आपर में div 50 डिग्री तो एंगल एक्स और एंगल वाई के हमें पता चले एंगल एक्स आपका कितना हो जाएगा 50 डिग्री तो वाई आ गया 50 एक्स आ गया 60 एक बार दुबारा एक बार ध्यान दे लेंगे एक की वैल्यू कितनी आपर 60 क्यों है बाई आपको लोगों के मताबिक बिल्कुल जैसा आप लोगों के तरीके से वीडियो अपलोड हो रही कुछ बच्चों के मैसेज आए कुछ बच्चों के कमेंट्स आई किसा वीडियो की जो टाइन मिंगें बहुत ज़ादा वड़ी हो लेंथ ही हो रही है तो उसको अब बहुत ज़ादा कम कर दिया गया है आपकी वीडियो लगबाए ट्वटी मिनट्स तक की है फिप्तींagog अपलोड करें है अब और कोईशिन 3 याaway और Lessard रेक्पर कर रहें चेष तो question number two हमारा ये complete वा ये third part था और ये आपका कौन सा part था fourth part था तो question number two हमारा type two complete हुआ next question पर हमा जाएंगे अपने question number third पर interior angle की हम लोग बात करेंगे यहाँ पर co interior angle की बात करेंगे type third में तो चलिए question number third देखते हैं आईए क्या giving हमें लोग समझेंगे जड़ा fourth quarter थोड़ा ध्यान से समझेंगे देखें यहाँ पर एक किस तरीके से line giving है और एक किस तरीके से line giving है अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान से देखना चाहेंगे बच्चो क्योंकि यह line इस तरीके से intersect करी है देखें तो देखें यहाँ पर यह eating viveam ठीक है और एक line आपको क्या given है बच्चो इस तरीके से giving है थोड़ा ध्यान roadmap तो देखें यहाँ x है और जिए खिए anc areas के लिए हम दोग इसके लिए बात कर रहे हैं तो यहाँ देखेज़ा क्या leaving है क्या विंधे यह कितना द्burg सेकंड वाले की बात करेंगे तो याले के लिए कि यह ना जाहिन है यहां पर यहां क्या रही है besoin कम दोड़ниц को से मैं यहां पर भी काम करना है करना हूं वे ध्यान से थोड़ा साम देखें यह आपकी एक लाइन है यहाँ पर और इस तरीके से आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर आपसे एक कह रहा है फिर एक लाइन आपकी कुछ इस तरीके से दी गई है अब ध्यान से समझनी है यही तो ट्रांसवर्जल लाइन है अब यहाँ पर कितना कह रहा है आपसे स कहां पर two points intersect करती वही transversal line होती है अब आपको हम इस तरीके से figure दे दें क्या यह transversal line है क्या अरे नहीं है बच्चो reason सुनो क्यों नहीं है transversal line का means होता है कि two points पर क्या करना चाहिए यह वह intersect करना चाहिए तो यहां तो एक ही point पर सब कट कर रहे हैं तो इसलिए यह transversal line नहीं है यह हम लोग transversal lines है हमारी तो चलिए हम लोग question no.3 basis of on the interior angle basis पर type 3 करने वाले अपने आईए question no.3 पर तो टाइप हमारा थर्ड ओन इंटीरियर ओन इंटीरियर एंगल्स on interior angles on the same side of on the same side on the same side of transversal of transversal जिसको हम लोग cointerior भी बोल देते हैं क्या बोल देते हैं है को इंटीरियर थे कोइन्टीरियर एंगलोग में हम लोग इसको बोल देते हैं नहीं यॉद से चलिए था धोब फृस्ट पार्ड समस्ट और ना में आये पार्ट पर हम हम इसके question third का first part तो देखेंगे यहां पर एक आपको transversal line giving है देखिए थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे और आप लोग अब तक समझ गए होंगे क्योंकि आप सभी ने example और introduction सब इसके देख लिए होंगे देखिए यहां क्या लिखा है यह लिखा हुआ है और उपर क्या लिखा हुआ है 120 लिखा हुआ है क्या लिखा है 120 लिखा हुआ है ठिक अब देखिए यहां पर interior angle और exterior angle के हम लोग बात कर रहे थे अभी तक on interior angle on the same side की बात कर रहे same side जिसको हम लोग क्या कहते हैं co-interior angle भी हम लोग बोल देते हैं तो A आपको और A आपसे पूछा गए तो आप कहेंगे यससर बिल्कुल A हमारा कितना हो जाएगा 120 degree क्यों हुआ भाई interior angle या co-interior angle आप बोलें क्या कहिएगा co-interior angle आप इसको बोलेंगे लियुकम का भी रहा इसके बी पार्ट देखी कर दे अकर आप कर आपको और यह आपको कह रह रहा रहा है क्या कह रहा है क्या और यह एक रहा है यह आपका question क्वेश्चनगी लिए था और तो चेक complete हुआ इसी तरीके से है न बिल्कुल यही है अब आपको सब को पता सर आपने एक बात बताई थी कैसे करेंगे solve यह बताई आप इसको सर आपने एक बात बताई थी कि जब भी state line पर angle बनते हैं तो वो सर 180 के equal होते हैं किसके होते हैं सर 180 के equal होते हैं तो आपको जब मालूम है तो सर आप करिए ना तो 100 प्लस एउक्वल्स टू कितना हो जाएगा 180 माइनस कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा और एकी value कितनी आ जाएगी एक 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 वैल्यू कितनी आ गई एक टी डिग्री आ गई कांसा पार्ट हो गया यह second पार्ट हो गया आपका थर्ड पार्ट पे ध्यान रखेंगे आए थर्ड पार्ट बिल्कुल सेम हमको करना है कि फिगर पहले डौ करते हैं उसके बात देखते आईए तो थर्ड पार्ट थर्ड पार्ट क्या दिया है टू ए और थ्री ए कह रहे हैं ना थ्री ए उपर टू ए नीचे थ्री यहां कहा है कितना वाई टू ए और यहां आप से कह रहा है कितना थ्री ए ठीक है टू ए प्लस कितना थ्री ए बेल्कुल सही बात है बहीं एंगल आपको गीविन है टू ए और कितना थ्री ए सबको पढ़ा सर आपने एक ही बाल बता रहा कि सर इस्टेट एंगल लाइन पर जो भी एंगल बनेगे अब चाह इंटिरियर एंगल की बात कर देखें को इंटिरियर हो दोनों के दोनों एंगल क्या हो को इंटिरियर हो उसको हम लोग क्या क्याते है को इंटिरियर बोल देते हैं अच्छा फर्स्ट वाले में बात कर लें अगर हम आप लोग समझ रहोंगे सर फर्स्ट वाले में एक तो आपको इंटिर गीविन था और एक एक के basis पर हमने किया था देखिए स्टेट लाइन पर गीवीन है तो क्या लिखेंगे टू ए प्लस थ्री ए इक्वल्स तू कितना होता है 180 डिग्री यानि कि जो भी स्टेट लाइन पर बनेंगे स्टेट एंगल होते उन पर टू एंगल का सम कितना होता 180 डिग्री होते है यानि टू ए प्लस थ्री ए कितना हो गया 180 डिग्री तो थ्री और टू कितना हो जाएगा सर फाइप पे हो जाएगा और यहां पर सर आ गया हमारा 180 डिग्री सर इसको हम लोग क्या करेंगे अब सर इस आप से एक ये वाय पूची गई आप से एंगल पूचे गए तो आप क्या करेंगे सर यहां पर हम क्या करेंगे यह फिर्स mov लेते माल लीजेवहां क्या हब हमारा फिर्स लीइढर हमारा था तो तो फोड़ा सा आप लोगों के लिए टफ हो सकता है थर्ड पार्ट इसका समझने की कोशिस करेंगे ऐसा कुछ भी नहीं कि सर आप ने डरा दिया एक तो तो डरना बिलकुल नहीं है और मैट्स को जितना आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप से सौल होते रहेंगे अगर आप इसके प्रैक्टिस नहीं करेंगे आप इसको रट्टाफिकेशन लगाने की कोशिज करेंगे तो बच्चों हाप के हाथों से निकल सकता है इसलि किसे ड्रो करनी है यह है ठीक है यह आप से कह रहा है सिक्स्टी डिग्री कितना कहा यहां पर आप से सिक्स्टी डिग्री कह रहा है यहां आप से कह रहा है वन वन जीरो डिग्री हंडर्ट टैन मेंस यह कहने का मतलब यह कह रहा आप से बी है यहां से आपको ठीक है और यहा सिर्फ बिल्कुल यही ऐसा यह बना देंगे चलो एरो लगा देंगे अब हमने यहां पर यह ठीक आए देखें बहुत बढ़िया क्वेशन है टोप जिसको हम लोग कहते हैं आयो देखें बहुत बढ़िया यह कि स्टेट लाइन है यहां पर यह क्या यह सर्च सही कह रहे हैं बिल्कुल स्टेट लाइन है तो क्या बता है इस्टेट लाइन पर जो एंगल उनका सम कितना होता 180 डिग्री होता है क्या लिखेंगे बी प्लस 110 इक्वल्स टू 180 सर अब हम लोग क्या करेंगे सर इसको इधर ले चलिएगा तो 180 माइनस 110 माइनस तो सबको आता हा तो वी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी हो हो सर आह ने गलत कर दिया है बता यह कितना रहेगा बताइग है किटना राइगा तへ eyelashesमा भाष साभाष साभाष मेरे सरो साभाष टो बीभी वैल्यू कितनी आ गई सेवंटी डिगरी आ देखिए ध्यान देना आप लाइन पर ध्यान देना यह मत सोच लेना कि सर बीवी बना रहे ना ना बिल्कुल नहीं यह स्टेट लाइन थी आपकी अरिस वाले के लिए यह स्टेट लाइन है सर सही कहा आपने तो ए प्लस सिगस्टी डिग्री कितना वन इट्टी डिग्री इer लेगे माइनस हो जाएगा अब कितना आएगा वन इटी मेंस मीइस करेंगे सर कितना आएगा बताइए बिटा कितना आएगा 120 वेरी गुड साबबास मेरे सेरो साबबास 120 डिग्री तो आप लिख सकते हो औरे भाई क्या लिख रहे हो सरा आप 120 यह डिग्री का साइन जरूर लगाना एंगल में ठीक है बच्चो ठीक तो आप यहां क्या लिखेंगे हैंस एंगल A इक्वल्स टू 70 डिग्री एंड एंगल B इक्वल्स टू 120 डिग्री यह आपका क्या हो गया बच्चो फूर्थ पार्ट कम्प्लीट वा क्वेशन नमबर थर्ड का क्वेशन नमबर जो नेक्स्ट हैं आपके 4567 जो भी हैं उनको हम लोग नेस्ट वीडियो में करेंगे और आप लोगों को एक बार दुबारा से तिवारी क्लासिस के यूट्यूब चैनल की तरफ से मैं मैट्स फैकल्टी सिवम आप सभी को नव वर्ष के हार्दिक सुप काम नए देता हूं आपको आपके परिवार के सदस्यों को आपके टीचर्स को आपके फ्रेंड सरकल जितना है सभी को तिवारी क्लासिस के यूट्यूब चैनल की तरफ से बहुत-बहुत धेर सारी सुप काम नाए खूप पढ़े खूप बढ़े और देश में देश की प्रगत करेंगे और फोर से स्टार्ट करेंगे तब तक के लिए गुडबाई टेक क्यार एंड है वनाइस डेव बाई बच्चो कि कि